इस दुनिया में बहुत सारे लोग हैं जो बहुत ही ज़ादा दुखी हैं क्यूंकि उन्हें उनकी पगार नहीं मिलती और उन्हीं लोगों की पगार दिलवाने के लिए अब आ गया है पगारिया यह है पगारिया FM रेडियो लेकिन यह शच्च मुझ आपकी पगार आपको न मेरे पांस नहीं है, लेकिन मैंने वो रेडियो मंङवा लिया है, और पंदरा से सत्रा दिनों में वो रेडियो मेरे पास पहfir जाएगा, और वैसे ही मैं उस रेडियो का विडियो बना दूंगा, और ये एक बहुत ही जादा शांदार और प्यारा सा रेडियो है, बहुत ही ज़दा चोटा है, लाइट वेट है और देखने में बहुत ही ज़दा प्यारा है इसका कलर एकदम लाल है, मैंने इसे लाल रंग में इसलिए खरीदा क्यूंकि ये मेरे खून के कलर से मैच करता है लेकिन अगर आप चाहें तो आप इसे ब्लैक कलर में भी खरीज सकते हैं बहुत ही ज़ार शानदा रेडियो है, आप इसमें FM सुन सकते हैं और इसके अलावा आप यूज़ कर सकते हैं SD कार्ड और पैन ड्राइब भी और इस रेडियो को चलाना बहुत ही ज़ादा असान है, अगर आपको FM सुनना है तो आप FM बटन दबाएं और ये FM मोड में चला जाएगा और यहां पर ये M बटन दिया गया है जो की मोड बटन है, अगर आप इसे दबाते हैं तो आप यहां से Bluetooth मोड में जा सकते हैं या तो फिर SD Card मोड में जा सकते हैं या फिर दोबारा से FM मोड में आ सकते हैं बहुत ही ज़ादा आसान जो है इस रेडियो को चलाना है, कोई भी से चला सकता है यहां पर ये On-Off बटन दिया गया है, जहां से आप इसे On-Off कर सकते हैं, यह रहा Volume डायल यहां से आप Volume कंट्रोल कर सकते हैं और बहुत ही ज़ादा आसान ये रेडियो चलाने में है और उपर से ये काफी ही ज़ादा Lightweight है और आप इसे कहीं भी लेकर जा सकते हैं कैंपिंग के लिए लेकर जाएं या फिर यूही घुमने निकल जाएं चाहे तो आप इसमें ये फोन्स का इस्तमाल कर सकते हैं ये फोन्स आपको इसके साथ मुफ्त में मिलेंगे ये रहे ये फोन्स जो आपको इसके साथ मुफ्त में मिलेंगे और मुझे टूटे हुए ये फोन्स के साथ मिले हैं अगर आप इसके साथ मिले हुए इन इयर फोन्स को नजर अंदास करें तो और अब वक्त हो चुका है इस रेडियो की साउंड कॉलिटी चेक करने का तो ये है इस रेडियो की साउंड कॉलिटी और मैक्स वॉल्यूम लेवल पर ये रेडियो था इसकी आवाज ज़रा तेज नहीं है अगर आपको धीमी आवाज में गाने सुनना पसंद है तब आपके लिए रेडियो एकदम सही है लेकिन अगर आप उचा सुनना पसंद करते हैं तब शायद आपको ये रेडियो पसंद ना आए आप चाहें तो बाजार से कोई और दूसरा रेडियो भी खरी सकते हैं तो FM आपने इस रेडियो में सुना और अब बारी है SD कार्ड की तो अगर आप इसमें SD कार्ड इस्तमाल करते हैं तो आप गाने थोड़ा और तेज वॉल्यूम पर सुन सकते हैं और अब बारी है USB की तो USB भी इसमें काफी अच्छे से काम करता है और अगर आप इसे Bluetooth के जरीए अपने फोन के साथ कनेक्ट करते हैं तो आपको यही सेम साउंड कॉलिटी मिलेगी जो आपको SD कार्ड और पैन ड्राइव में मिलेगी और इस रेडियो में आप अपनी आवाज भी रिकॉर्ड कर सकते हैं आपको आवाज रिकॉर्ड करने के लिए करना ये होगा कि FM का बटन आपको कुछ सेकिंड के लिए होल्ड करके रखना होगा बिल्कुल इस तरह से और अब आप कुछ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं चाहे तो खुद को गाते हुए रिकॉर्ड करें या फिर कोई भाशन देते हुए रिकॉर्ड करें जब आप रिकॉर्डिंग पूरी कर लेंगे तो उसके बाद आपको FM का बटन एक बार और दबाना होगा बिल्कुल इस तरह से तो आप सुन सकते हैं कि इस रेडियो ने मेरी आवाज जो है रिकॉर्ड कर लिए है पूरी कर लेंगे तो उसके बाद आपको FM का बटन एक बार और दबाना होगा बिल्कुल इस तरह सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का ये रेडियो है कहीं से भी सस्ता या घटिया ये नहीं लगता एक दम प्रीमियम क्वालिटी का रेडियो है और इस रेडियो को पावर मिलती है इस तरह की इस रीचार्जबल बैटरी से जो की है गोल्ड रीचार्जबल लीथियम आयन बैटरी और इस बैटरी को आप चार्ज कर सकते हैं अपने फोन के चार्जर के साथ आपको इसके साथ Charger मुफ्त में नहीं मिलेगा, आपको मिलेगी बस एक Charging Cable और जब आप इस रीडियो को नया खरीदेंगे तो आपको इस तरह के इस डबे के अंदर मिलेगा और इस डबे के अंदर आपको एक और डबा मिलेगा जो की शमशान घाट कलर का है और इस डब्बे के अंदर आपको मिलेंगे ये टूटे हुए एरफोन शायद अगर आपकी किस्मद अच्छी हो तो आपको ये अच्छी कंडिशन में मिलेंगे और इसके अलावा आपको मिलेगी ये चार्जिंग केबल जिसकी मदल से आप इस रेडियो को चार्ज कर सकते हैं और आपको मिलेगा ये थर्मा कॉल का टुकड़ा और उसके अलावा आपको मिलेगा इंस्ट्रक्शन मैनुवल और आपको मिलेगा वरंटी काड़ तो ये सब कुछ आपको इस रेडियो के साथ मिलेगा जो बहुत ही ज़ादा क्यूट है और बहुत ही ज़ादा काम का है और सबसे ज़ादा मज़े की बात तो ये है कि जिस कंपनी का ये रेडियो है पकारिया वो हमारे अपने देश की कंपनी है और देखी हमारे अपने देश ने एक इतना अच्छा और प्यारा रेडियो बनाया है इतनी अच्छी क्वालिटी का जो कि बहुत ही जादा अच्छी बात है और आप गर्व महसूस कर सकते हैं इस बात पर कि इतनी अच्छी क्वालिटी की चीज़ें जो है हमारा देश बनाता है इसकी कीमत है सिर्फ 1450 रुपए अगर आपको ये खरी करना बिल्कुल मत भूलिएगा अपना ध्यान रखिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में